Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो बुधवार का दिन है और सुबह के छः बजने वाले हैं और मौसम देखिए कितना अच्छा हो रखा है। सुबह से ना इतनी बारिश हुई है। बारिश करीब आ, मतलब आ, मैं चार बजे उठी थी ना तो खूब तेज़ बारिश हो रही थी, लाइट वगैरह चली गई है उसी टाइम से। मतलब हम मुझे लग रहा है कि दो तीन बजे से ही बारिश जो है स्टार्ट हो गई थी। जब नींद खुली ना चार बजे तो बहुत तेज़ वाली बारिश एकदम हो रही थी और अभी भी देखिए धीमी धीमी बारिश हो ही रही है। तो मौसम जो है इस टाइम पे काफ़ी ठंडा हो रखा है, काफ़ी बढ़िया है जो है। और ऐसे में ना मौसम में जो है नींद भी बहुत आती है। एक बार मैं चार बजे उठी तो फिर हुआ कि थोड़ी देर में जाके ना मतलब नहा धो लूँगी, उठ जाऊँगी, अब सोऊँगी नहीं। लेकिन फिर जो है दोबारा मैं सो गई और उसके बाद लेकिन जो है पाँच बजे फिर मैं उठ गई कि नहीं अब उठ जाती हूँ जो है। आलस आता है सुबह सुबह ऐसे मौसम में तो बहुत ज़्यादा आलस आता है, बहुत मतलब अच्छी नींद आती है। ये होता है ना कि एक दो घंटे एक्स्ट्रा मिल जाएँ सोने को तो अच्छा रहेगा। लेकिन वही है कि फिर होता है ना कि काम बहुत है, अगर हम सो जाएंगे लेट हो जाएगा तो फिर लेट पे लेट होते जाएगा। और अगर सुबह लेट हो जाता है ना तो फिर दिन भर के काम जो है अस्त व्यस्त हो जाते हैं। तो बस यही सोच जो है उठी और नहा धो लिया तो मतलब सुबह का जो है थोड़ा सा रूटीन सही हो गया। तो बस चाय रख दी थी मैंने, चाय हो गई है, पापा को दे दिया है क्योंकि आज वो भी टहलने नहीं गए हैं, नहीं तो डेली सुबह टहलने चले जाते हैं तो सुबह वाली चाय जो है उधर ही पी लेते हैं। दोबारा आते हैं तो ब्रश वगैरह करके फिर चाय पीते हैं। तो अभी घर हैं तो मैंने चाय दे दी उनको और अभी अपने लिए नहीं ली है क्योंकि ये सोए हुए हैं तो ये उठेंगे ना तो साथ में ही मतलब दोनों लोग सुबह का जो है यही रहता है, मतलब कि साथ में ही चाय दोनों लोग पीते हैं जो है मैक्सिमम। कभी कभार ऐसा हो जाता है कि मुझे टाइम नहीं रहता है, बहुत जल्दबाजी रहती है तो फिर मैं साथ में नहीं पीती हूँ, नहीं तो सुबह वाला चाय ना हम लोग साथ में ही पीते हैं। तो बस ये उठे तो उतने बीच में जो है मैंने दाल वगैरह रख दी, बर्तन वगैरह लगा दिया और फिर चाय पीते पीते ही ना सब्जी का काम हो जाता है। तो ये डेली का ही रहता है। चाय लेके बैठती हूँ तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इत्मीनान से चाय ही पीऊँ, चाय पीते पीते भी काम होते रहते हैं। तो इसी वजह से ना सुबह वाली चाय का मतलब एक वो रहता है कि सुबह चाय पीना है, नहीं तो मतलब चाय का मज़ा तभी रहता है जब एकदम इत्मीनान से बैठ के रिलैक्स होके चाय पिया जाए। लेकिन सुबह की आदत है, चाय नहीं मिलती है ना तो फिर एकदम जो है दिमाग में बना रहता है कि नहीं चाय पीने के बाद ही एनर्जी आएगी।
तो बस वही सब्ज़ी डाला मैंने, उसके बाद रोटी चावल ये सब बनाया। लाइट नहीं थी, बाद में आ गई जो है, और मतलब खाना पीना हो गया और ये चले भी गए हैं। तो अभी ना ये दाल उड़द वाली दाल है, इसको आज मुझे भिगोना है, शाम को जो है बड़े बनाने हैं चाय के साथ जो है। तो इसको ना मतलब इसमें थोड़ा सा वो लग गया था, जैसे छिलके बहुत ज़्यादा थे और इसे मैंने पहले धूप में डाला था लेकिन साफ़ नहीं किया था, फटका नहीं था। तो इसे फिर से जो है अच्छे से फटक के साफ़ करके दोबारा अभी धूप बहुत तेज़ निकल गई है, बारिश बंद हुई ना उसके एक डेढ़ घंटे बाद जो है ना धूप बहुत तेज़ निकल गई है, एकदम जो है ना गर्मी स्टार्ट हो गई। वही है कि मौसम सुबह इतना ठंडा था और अभी जो है गर्मी स्टार्ट हो गई और इस वजह से ना ये जो है वायरल फीवर, सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा फैल रहा है। और हम लोग को भी ना, मुझे भी मतलब फीवर, जैसे अभी मैं दवा ले रही हूँ नहीं तो मुझे भी जो है फीवर हल्का हल्का आ जा रहा है। मैंने बताया था ना कि तबीयत जो है थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है, थकान सी लग रही है, तो वही है जो है मुझे कल वो फीवर जैसा आ गया। तो अभी भी दवा स्टार्ट किया और इनको भी वही शनिवार से ही, जन्माष्टमी के एक दो दिन पहले से ही इनको भी वही दिक्कत है, तो दोनों लोग अभी दवा ले रहे हैं। तो वही है, मौसम इतना ख़राब चल रहा है, एक का एक मतलब ठंडी लग रही है और फिर एकाएक बहुत ज़्यादा गर्मी स्टार्ट हो जा रही है, तो इस वजह से बीमारियां भी बढ़ी रही हैं। तो बस जो है किचन वगैरह क्लीन कर लिया है और यहाँ पे कुछ डब्बे खाली हुए थे तो इनको भी हाथों हाथ धो ले रही हूँ और वो जो दाल का डब्बा था इसको भी साफ़ कर ले रही हूँ और दाल को ना धूप में डाल दिया है। तो अभी थोड़ी देर बाद ले आके थोड़ा सा जितना मुझे भिगाना है उतना भिगा दूँगी, बाकी धूप अच्छे से लग जाएगी तो फिर डब्बे में भर के रख दूँगी। तब तक शाम तक जो है डब्बा सूख भी जाएगा। डब्बे वगैरह मैं बाहर नहीं रखूँगी क्योंकि क्या होता है ना कि अभी धूप का कोई वो नहीं रहता है, कब जो है मौसम ख़राब हो जाए कोई गारंटी नहीं है। और छत पे भी ना गेहूं डला हुआ है तो एक साथ ज़्यादा सामान जो है बाहर डले रहेंगे ना तो एकाएक बारिश वगैरह होगी ना तो फिर मैं साथ के साथ नहीं सब हटा पाऊँगी, तो इसी वजह से बारी बारी से ही डालती हूँ। अभी दाल वगैरह भी डाल दिया है और ऊपर गेहूँ भी है, तो अभी कपड़े भी जो है कुछ डालने हैं तो साथ में सारे चीज़ डालूँगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पे ये जो है टिफ़िन वाला कवर है ना, इसको भी धो दे रही हूँ। आजकल ये टिफ़िन नहीं ले जा रहे हैं तो ये भी पड़े पड़े ना, मतलब इसमें भी बारिश में थोड़ा सा वो हो जाता है, तो इसको भी धो के, धूप अच्छी निकली है तो डाल दे रही हूँ इसको भी। जो ज़रूरी है मतलब डब्बे तो अंदर भी सूख जाएंगे, लेकिन ये सारी चीज़ें ना इनको धूप एक दिन नहीं दो दिन दिखाना, दो तीन दिन दिखा के फिर जो है इसको बंद करके रख दूँगी, तो फिर जब ले जाना रहेगा तो निकालूंगी। अभी ये टंगे टंगे ना ख़राब हो रहे हैं।
तो सारे बर्तन, डब्बे और ये कवर वगैरह सब कुछ धो लिया है और धूप निकलती है इस टाइम पे ना, जैसे लगातार अभी बारिश हो रही है, हफ्ते दस दिन से मुझे लग रहा है लगातार ही धूप भी निकल रही है बीच बीच में, लेकिन बारिश लगातार डेली हो रही है। एक आध दिन बीच में गैप होता होगा, नहीं तो मतलब डेली हो रहा है। तो जब धूप आज तेज़ जैसे निकली है ना तो ये हो रहा है कि कितनी सारी चीज़ें मैं साफ़ कर दूँ और धूप में दिखा दूँ कि मतलब जो ख़राब होने वाली चीज़ें जिसमें जैसे फंगस वगैरह होता है कि लग जाएगा और स्मेल जैसे आती है तो उन सब चीज़ों को ना धूप में डालना ज़रूरी हो जाता है। तो वही सब ये सब जो है डब्बे वगैरह जो है धूप में नहीं भी डालूँगी ना तो भी अंदर ये आज अगर धूप बाहर निकली है तो भी अंदर ये अच्छे से फ़ैन के नीचे जो है फ़ैन चालू कर दूँगी तो सूख जाएंगे। नहीं तो बारिश के टाइम क्या होता है ना कि कितना भी इसको फ़ैन वगैरह चालू करके रखो जल्दी नहीं सूखता है। तो बस किचन वगैरह साफ़ करने के बाद किचन का काम पूरा ख़त्म कर लिया है। अभी जो है घर की साफ़ सफाई स्टार्ट कर रही हूँ। तो सबसे पहले ये टेबल जो है समेट ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा सामान इस पर फैल गया था और दो तीन दिन से ना मैं इसको अच्छे से मतलब इस आ, टेबल को तो आ, पोंछ रही थी, कपड़ा मार रही थी, लेकिन जो सामान वगैरह रखे हुए हैं इसमें ये ऑर्गेनाइज़र में तो वो सब थोड़ा सा नहीं समेट रही थी, ऐसे ही छोड़ दे रही थी। क्योंकि टाइम ना थोड़ा इधर जो है कम, अब मतलब पूजा पाठ व्रत तो एक दिन बाद भी ना हुआ क्या कि जैसे सोमवार के दिन जन्माष्टमी थी तो रात को बारह एक बज गए सोने में, तो सुबह तो नींद मतलब खुल गई, नींद तो टाइम से खुली जाती है, काम का इतना टेंशन रहता है ना कि सुबह अगर लेट होगा तो लेट हो जाएगा। तो मैं उठ गई सुबह ही, लेकिन वही है कि पूरे दिन जो है ना एकदम सर और आँख पूरा भारी हुआ था नींद नहीं पूरी होने की वजह से। तो फिर ऐसे में ना काम भी करने में मन नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता जो है। तो कल तो मैं आ, सोई थी बाद मतलब दोपहर के टाइम जो है एक दो घंटे सोई, नींद पूरा किया कि मतलब एक दो घंटे सो लूँ तो थोड़ा रिलैक्स मिल जाएगा। तो उसके लिए क्या होता है कि काम थोड़ा सा अपना इधर उधर करना होता है, क्योंकि अगर पूरा सलीके से काम किया जाए सुबह से शाम तक ना तो फिर जो है टाइम और सफाई अगर मतलब ज़्यादा की जाए ना तो फिर समय अपने रेस्ट के लिए कम मिलता है जो है। मतलब ये नहीं है कि दो तीन घंटे समय नहीं मिल पाता है, तो फिर थोड़ा बहुत काम जो है छोड़ना पड़ता है। तो इसी चक्कर में जो है ये रह गया था। तो आज जो है मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर दिया, जो सामान हटाने बढ़ाने थे, कुछ क्रीम वगैरह थे जो मैंने बताया था ना कि मेरे आँख के पास आ, कुछ स्किन एलर्जी टाइप का हो गया है, तो वो मैं कल दिखाने भी गई थी हॉस्पिटल। तो उसके लिए ना पहले से ही दो तीन क्रीम जो है डॉक्टर से पूछ के ही लिया था, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो वो सब मैंने हटा दिया है।
दूसरा अभी लिया है तो वो अभी लगाना है। तो सारा सब कुछ समेटने के बाद झाड़ू पोछा सब मैंने कर लिया है और अभी जो है कपड़े भी धुल दिए हैं। बीच में वही खाना खाने चली गई, मतलब कपड़े धो के और सूखने के लिए डाल के फिर खाना मैंने और तन्मय आज नहीं गया है तो तन्मय को भी दिया और अपने भी लिया, तो खाना पीना हो गया है। तो बस कपड़े भी यहाँ पे धूप में डाल दे रही हूँ। तो आज मैंने सिर्फ अपने ही कपड़े धुले हुए हैं, इनके और तन्मय के जो है ना सब, मतलब अभी संडे मंडे और शनिवार को भी, मतलब तीन चार दिन से जब सुबह के टाइम धूप हो रही है ना तो डेली ही कपड़े धुल रहे हैं। तो आज मैंने सिर्फ अपने धुले हैं। साड़ी दो थी, एक जो है गणेश चतुर्थी को पहना था मैंने और एक जो है जन्माष्टमी के दिन, तो उसको भी आज धुला है, ऐसे ही रखा हुआ था मैंने, आज धुला है कि मतलब वही रहता है कि धूप का ही चक्कर सब है, मतलब रहता है तभी मैं एक्स्ट्रा कपड़े तभी धुलती हूँ जिस दिन धूप रहेगी, मतलब सूख जाए, नहीं तो भीगे हुए कपड़े इधर उधर डालना नहीं सही रहता है। तो बस यहाँ पे सारे कपड़े मैंने डाल दिए हैं, छत पे नहीं डालती हूँ डर के मारे कि छत पे ले जाऊँगी ना तो फिर जो है दौड़ भाग बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ का सारा काम ख़त्म हो गया है मतलब। उसके बाद किचन का टॉवेल वगैरह जो कल धुले थे उसको आज मैंने सुबह ही जब धूप निकला तो उसको डाल दिया था। तो देखिए ये सारे जो है सूख गए हैं अच्छे से एकदम, और इनको धूप में डालना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे ज़्यादा मतलब इनका ही रहता है। इसको ना मैं जब भी धूप होता है, नहीं धूप होता है तभी अंदर रखती हूँ, मतलब डालती हूँ, नहीं तो धूप रहता है ना तुरंत ले जाके बाहर फैला देती हूँ कि मतलब इसमें जो है ना बिल्कुल भी स्मेल वगैरह कोई भी जर्म्स वगैरह ना रहे, क्योंकि किचन टॉवल ना सबसे ज़्यादा मतलब इसमें ही देखने में तो नहीं पता चलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर इसको अच्छे से हम ना साफ़ करें ना तो स्मेल भी आएगी और ये सबसे ज़्यादा जो है आ, मतलब इसमें बैक्टीरिया वगैरह जर्म्स होते हैं अगर धूप ना लगे या तो गर्म पानी में साफ़ किया जाए। तो मैं गर्म पानी वगैरह में नहीं साफ़ करती हूँ, डायरेक्ट धूप में ही फैला देती हूँ। तो बस यहाँ पे भी सारा बर्तन वगैरह लगा दिया है, डब्बे इधर जो है टॉवेल पे रख दिए हैं कि ये आराम से फ़ैन चालू कर दूँगी, सूखेंगे, और पूरा किचन जो है अच्छे से पोंछ के सुखा दिया है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने मतलब रेस्ट किया, रेस्ट किया, नींद तो आनी नहीं थी क्योंकि ये सब फैलाया हुआ था गेहूँ वगैरह ना, तो जब मैं छत पे कुछ फैला देती हूँ बरसात के टाइम में ना तो मुझे नींद अच्छे से नहीं आती। ये होता है ना कि कब कहीं बारिश ना आ जाए तो फिर पूरी मेहनत ख़राब हो जाएगी। तो गेहूँ देखने गई थी, लेकिन उसमें ना क्या हुआ है कि मतलब बहुत ज़्यादा कीड़े लगे हैं, तो उसको अगले दिन मतलब अगर धूप रहेगी ना तो धोना ही पड़ेगा, ऐसे नहीं देने लायक है। तो फिर वो सब काम जो है थोड़े बहुत निपटाए और अभी जो है फिर यूट्यूब का एडिटिंग वगैरह किया और अभी यहाँ पे आ, ये जो है उड़द दाल मैंने भिगाया हुआ था तो इसको पीस लिया है और इसमें लहसुन मिर्च ये सब मिला के पीसा हुआ है। तो बस इसके बड़े बना ले रही हूँ। चाय का टाइम हो गया है, बीच में लाइट थोड़ी सी चली गई तो मुझे वेट करना पड़ा इसको पीसने के लिए, लेकिन आ गई जो है तो 10-15 मिनट लेट हुआ, नहीं तो अब तक ये बन गया होता। तो ऊपर से मैंने दाल में जो है हींग, जीरा, नमक यही चीज़ डाली है और लहसुन मिर्च पीसा हुआ था। तो बस तेल जो है डाल दिया था सरसों का वही। और ये घर का तेल है, घर के तेल में बड़े वगैरह ना मैं घर के तेल में ही बनाती हूँ, टेस्टी भी लगते हैं और झाग वगैरह इस तरह का नहीं है और थोड़ा कम सोखते हैं। ये बड़े ना तेल बहुत सोखते हैं, तो घर का तेल रहता है ना तो थोड़ा सा कम लगता है। और ये जो ख़रीदा हुआ है ना तो इतने बड़े बनाने में ना बहुत जल्दी मतलब तेल जो है लगता है ख़त्म हो जाएगा। तो है अगर मतलब घर पे रहता है, सरसों हो जाता है ना तो वो तेल मैं रख देती हूँ। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि ख़रीदना ही नहीं पड़ता, साल भर चल जाता है। लेकिन कभी ऐसा होता है कि मतलब पाँच दस किलो बीस किलो ऐसे हो गया तेल, मतलब इतना निकल गया, तो बीच-बीच में ये सारी चीज़ें बनाने में काम आ जाता है। इधर मैंने चाय भी रख दी है, तो एक बार के निकाल लिए हैं मैंने। और इसको ना फोर्क से मैंने जो है कांटे वाले चम्मच से इसको मतलब अच्छे से इसमें होल करके फ्राई किया है। वो क्लिप ना मिस हो गई थोड़ा सा, तो बस ले जाके पापा को दे दिया। दोबारा जो है फ्राई किया तो तन्मय को दिया, और ये अभी नहीं आए हुए हैं तो फिर बाद में ये आए तो इनको जो है इनके लिए और अपने लिए फिर से जो है फ्राई किया। तो यहाँ पे कपड़े भी सूख गए हैं तो इन सबको हटा ले रही हूँ। साड़ी एक दो एक ये रेड वाली भीगी रह गई तो इसको अभी फैला दूँगी कि अभी हवा है ना थोड़ा सूख जाएगा। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.